दोस्तो हजारों साल पहले कई लोग ऐसे थे जो लूटेरों से बचने के लिए अपना धन जमिन के नीचे दवा कर रखते थे जिनके मौत के साथ साथ इस धन के रखे जाने की जानकारी भी चली जाती थी इसी तरह सालों पहले हीरे और सोने से भरी कई जाहस पानी में दूब गए जिनका कभी भी पता नहीं लगाया जा सका आज ऐसी ही खजाना जमिन और पानी के नीचे दफन है जिन्हें निकाला जाना अभी बाकी है पर पिछले कुछ सालों में लोगों ने आंजन में ही कई ऐसे खजाने खोज निकाले तो चलिए दोस्तों बात करते हैं ऐसी ही कुछ खजानों के बारे में जिसको लोगोंने आंजन में ही धोन निकले तो चलिए शुरू करते हैं मैं हूँ अपका दोस्त राजू और आप देख रहे एडवेंचर ट्यू 1992 में इंग्लेंड के होकसेन इस छोटे से गाउ में रहने वाले पिटल वाटलिंग नमों किसन का हतोरा उनकी ही खेत में कई गुम हो गया जो नहीं मिल रहा था इसलिए पिटल अपने एक दोस्त को मेटल डिटेक्टर लेकर अपने खेत में बुलाया पर इससे खोजबिन करने के बाद उन्हें वो मिला जिसकी उन्हें उमीद भी नहीं थी उन्हें जमिन के नीचे काई सलो से दफने ख़जाना मिल गया था जिसमें चांदी के चम्मस और सोने की सिक्य शामिल थे उसके बाद उन्हें आर्केोलोजिस्ट को बुलाया और जमिन के नीचे बागी ख़जणों को भी बाहर निकाल लिया जिसकी किम्मत 25 करोर तक आकी गई बाद में ये ख़जणा बीटिश म्यूजियम में रखा गया है जिसमें उस किशन का हतोरा भी शामिल है 1840 में जब इंग्लेंड के रिवल नदी के उपर बनाए गए बांध को रिपेर किया जा रहा था तभी करीगरों के दलों को एक बक्सा मिला जिसमें चांदी के सिक्के और अलग अलग तरह के सोने और चांदी के गेहने थे ऐसे 8000 से भी जादा किम्ती चीजे उस बक्से में पाई गई स्टाड़ी करने के बाद पता चला ये ख़जना अंग्लेजी हुकमत का हो सकते है जो आज बीटिश मुजियम में रखा गया है फरवरी दोहाचा 13 में जब उत्तरी क्यलिफोर्णिय में रहने वाले एक कपल मॉर्निंग वॉक कर रहे थे तभी एक पेर की छाओ में उन्हें कुछ नजर आया उन्हेंने करिब जाके देखा तो एक डिब्भा उन्हें कीचर में धसा हुआ मिला उन्हेंने उसे बाहर निकाला और खोल के देखा तो उसमें से उन्हें सोने के कई सिक्के मिले और खोजबिन करने के बाद उन्हें वुआ ऐसे पाथ डिब पे और मिले जिसमें से कुल मिला कर उन्हें 1400 सोने के सिक्के मिले जिसकी कीमात आज की जमन में 70 करण भारतियों रूपियों के बराबर होगी आज शा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी तो फिर लाइक कीजिए और अगर आप हमारा चैनल Adventure Tube पे नए है और आप भी ऐसी ही इंट्रिस्टिंग वीडियो पे रूची दखते है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए आज की इस वीडियो में इतना ही फिर मिलूंगा दूस्तों एक नए वीडियो के साथ में तब तक के लिए नमस्कार